हेलो गाइस, थोड़ा सा रुकिए और वो जो लाल रंग का बटन है सब्सक्राइब वाला, दबा दीजिए। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। बहुत पहले से ये न्यूज इंटरनेट पर छाई हुई थी कि जोनाथन मेजर्स एंटमैन क्वांटमेनिया में कैंग का रोल करेंगे और आज के Loki के लास्ट एपिसोड में आपको एक किरदार इंट्रोड्यूस कराया गया जिसका नाम आखिर तक रिवील नहीं किया गया, पर सबको पता है वो कौन है। जी हाँ भाई और बहनों और मार्वल के फैंस, जितनी भी फैन थ्योरीज थी कि लास्ट के एपिसोड में कैसल में अंदर किंग Loki होगा या मोबियस होगा या डॉक्टर डूम, वो सब गलत निकला, पर उनकी थियोरी सही निकली जिन्होंने सोचा कैंग के बारे में। मुझे लगा था कि आज का लास्ट एपिसोड है तो थोड़ा बड़ा और धमाकेदार एपिसोड होगा, पर ना, धमाकेदार तो था पर एपिसोड बड़ा नहीं था और ऐसा लगा जैसे 40 मिनट का एपिसोड 2 मिनट में ही खत्म हो गया। और अगर आप लोग लास्ट के एपिसोड में कैंग के साथ कोई फाइट सीक्वेंस एक्सपेक्ट कर रहे थे तो भूल जाओ। पहले तो स्टार्टिंग में ऐसे दिखाया गया जैसे मिस मिनट ही मेन विलन है और वो ट्राई करती है कि दोनों लोकिस को अपनी बातों में उलझाकर मैनिपुलेट कर सके। Loki को मैनिपुलेट कर रही थी। पर जब वो वहां से चली जाती है तब एंट्री होती है एक बड़े ही नॉर्मल से सिंपल से दिखने वाले इंसान की, कैंग। बट अगेन आपको बत... बट अगेन आपको बता दूं कि उसने अपने आप को कैंग के नाम से इंट्रोड्यूस किया ही नहीं है। बस उसने ये कहा कि उसे कई नाम से बुलाया जाता है, कभी राजा तो कभी कॉन्करर, समझ रहे हो। और अगर आप नीचे सबटाइटल में देखोगे तो उसके डायलॉग के सामने हर बार ही who remains लिख कर आता है, यानी कि वो जो आखिर तक बचा रहेगा, अमर। बस वो ये बताता रहता है कि उसे सब कुछ पता है कि क्या होने वाला है, क्योंकि उसका ही एक Variant थर्टी फर्स्ट सेंचुरी में रहता था, मतलब आज से हजार साल बाद, यानी फ्यूचर में। और उसने ब्रह्मांड के अलग अलग टाइमलाइंस के बारे में जान लिया था और अपने उस नॉलेज को अपने ही अलग अलग वेरिएंट्स के साथ शेयर किया ताकि वही लोग ब्रह्मांड पर कब्जा कर सके और उस पर राज कर सके। पर हर Variant अपना अपना ब्रह्मांड बचाने और दूसरे ब्रह्मांड को तबाह करने में लग गए। और इसके बारे में मिस मिनट का एक एक्सप्लेनेशन वीडियो हमने फर्स्ट एपिसोड में देखा ही था कि कैसे सभी ब्रह्मांड के बीच में एक वॉर हुआ और उनकी टाइमलाइंस तितर बितर हो गई, और इसीलिए इस कैंग ने जो साफ दिल का है उसने ही वो सैक्रेड टाइमलाइन बनाई थी और उसमें कुछ गड़बड़ ना हो इसलिए क्रिएट किया था TVA. पर इस एपिसोड के लास्ट मिनट में आप लोगों को एक बहुत ही बड़े वाला सरप्राइज मिलने वाला है जिसे आपको एपिसोड में ही देखना चाहिए। जिससे पहले Loki का दिमाग तो हिल ही गया था और बाद में मेरा भी। पर एक बहुत अच्छी बात इस एपिसोड में हो गई है जो हम सब लोग चाहते थे कि वो हो, Loki और Sylvie का किस। मैंने वेट किया कि इस लास्ट एपिसोड में जरूर क्रेडिट सीन होगा ही, पर मार्वल वालों ने हमेशा की तरह काट दिया। बस ये बताया कि Loki will return in season two. But एक बात तो कंफर्म हो चुकी है कि इसी लास्ट एपिसोड से सैक्रेड टाइमलाइन से निकली है Multiverse की करोड़ों टाइमलाइंस जो कंट्रोल के बाहर है, और इसी को आगे कंटिन्यू किया जाएगा मार्वल के आने वाले एनिमेटेड सीरीज what if में और बाकी मूवीज में भी, जैसे एंटमैन क्वांटमेनिया और Doctor Strange Madness of Multiverse में। और हाँ, अगले बुधवार को Loki एपिसोड तो नहीं आएगा, बट इस पूरे सीरीज का एक रिकैप वीडियो जरूर आएगा, वो भी डिटेल के साथ। तो बने रहिए इस चैनल पर, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।